दोस्तों, अगर आप भी shikhar dhawan को एक खतरनाक बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, एक तरफ जहां भारतीय टीम वर्ल्ड कप से बाहर होने के बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 series की तैयारी कर रही है, तो वहीं दूसरी और टीम के सलामी बल्लेबाज गब्बर की परेशानियां कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। शिखर धवन का निजी जीवन इस वक्त बहुत ही परेशानियों में चल रहा है, जहां एक तरफ उनकी पत्नी से उनसे तलाक ले लिया है, तो वहीं दूसरी तरफ उन्हें भारतीय टीम में भी जगह नहीं मिल रही है, जिससे उन्होंने तंग आकर संन्यास लेने का फैसला तक कर लिया था, जिसे सुनकर सभी भारतीय दिग्गज सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, यहां तक कि धोनी ने भी खुद शिखर धवन से बात की थी, जिसके बाद गब्बर ने अपना फैसला वापस लेने की बात कही। वहीं धवन के साथ हो रहे इस दुर्व्यवहार के कारण महेंद्र सिंह धोनी bcci से काफी नाराज हैं और धवन को टीम से बाहर किए जाने पर धोनी ने बड़ा बयान दिया है। दोस्तों, धोनी ने क्या कहा है ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, क्या शिखर धवन को टीम में शामिल करना चाहिए या नहीं? कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। दोस्तों, team india के गब्बर और विस्फोटक ओपनर शिखर धवन के साथ सेलेक्टर्स ने सौतेला बर्ताव करते हुए न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 series में मौका नहीं दिया। T20 world cup में भी सेलेक्टर्स ने शिखर धवन को नहीं सेलेक्ट किया था, जिस कारण भारत ग्रुप मैचों में ही हार कर बाहर हो गया। शिखर धवन को एक बार फिर नजरअंदाज करते हुए सेलेक्टर्स ने न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 series में भाव नहीं दिया। इस साल जुलाई में शिखर धवन को श्रीलंका दौरे पर कप्तान के तौर पर टीम में जगह मिली थी, लेकिन इस सीरीज के बाद उन्हें दूध में पड़ी मक्खी की तरह निकालकर बाहर कर दिया गया। सेलेक्टर्स ने आईपीएल 2021 के दूसरे हाफ में यूएई में बल्ले से रन बरसाने वाले वेंकटेश अय्यर जैसे युवा खिलाड़ियों को तवज्जो दिया है, लेकिन जिस तरह से शिखर धवन को इस सीरीज से बाहर किया गया है, उससे एक बात जाहिर होती है कि वह टीम में उनकी जगह खतरे में है। गब्बर कीवी टीम के खिलाफ जगह बनाने के दावेदार थे, लेकिन चयनकर्ताओं का उन्हें इस तरह से नजरअंदाज किया जिससे धोनी काफी भड़क गए हैं। धोनी ने शिखर धवन को टीम में नहीं चुने जाने से काफी नाराज हैं। धोनी ने कहा, धवन ने भारतीय टीम को काफी कुछ दिया है, वे कई मौके पर टीम को जीत दिलाई है। ऐसे में इतने बड़े खिलाड़ी को इस तरह से बेइज्जत करना भारतीय क्रिकेट को शोभा नहीं देता है। मेरे ख्याल से एक बार फिर सेलेक्टर्स को धवन के बारे में सोचना चाहिए और उन्हें मौका देना चाहिए।